हिमाचल प्रदेश के विश्वसनीय ज्वेलर भूषण ज्वेलर्स सोलन।
कोरोना महामारी को ध्यान में रखते हुए प्रशासन मंडियों में व्यवस्था बनाएगा ताकि उत्पादक और व्यापारियों को कोई समस्या न हो। इसके अलावा बाहर से आने वाले व्यापारियों को भी क्वारंटीन किया जाएगा ताकि सेब उत्पादकों को सेब बेचने में कोई दिक्कत न हो। ये बात आनी के SDM चे सिंह ने कही। वन, परिवहन एवं खेल मंत्री गोविंद ठाकुर द्वारा इस संबंध में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करने के बाद उन्होंने कहा कि खेकसू सेब मंडी में सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा जाएगा। कम से कम लेबर के साथ कैसे काम किया जाए, इस पर भी मंथन चल रहा है। उन्होंने कहा कि बाहर से आने वाले व्यापारियों को लेकर भी विचार विमर्श किया जा रहा है। उनके क्वारंटीन करने की व्यवस्था को लेकर भी प्रशासन सजग है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग समाप्त होने के बाद SDM ने आरती एसोसिएशन, आनी वैली सेब उत्पादक संघ और पुलिस प्रशासन के साथ बैठक भी की। इस दौरान आरती एसोसिएशन को उन्होंने बाहर से आने वाले व्यापारियों के नाम सौंपने के निर्देश दिए ताकि प्रशासन आगामी कार्रवाई कर सके। इसके अलावा बाहर से आने वाले वाहनों और उनकी व्यवस्था को लेकर भी मंथन किया गया ताकि कोरोना को फैलने से रोका जा सके। इस मौके पर आनी वैली ग्रोवर एसोसिएशन ने लेबर की कमी को लेकर भी सवाल उठाए। इस पर SDM चेत सिंह ने कहा कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मंत्री गोविंद ठाकुर ने ये मामला मुख्यमंत्री के ध्यान में होने की बात कही है। उन्होंने कहा कि खेकसू मंडी में सेब उत्पादकों और आड़तियों को पेश आ रही समस्याओं पर प्रशासन की ओर से एक और बैठक का आयोजन किया जाएगा। Apple News के लिए आनी से चमन शर्मा की रिपोर्ट।
सेब को मंडियों तक पहुँचाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन की क्या व्यवस्था रहेगी? आर जो इसमें डिफरेंट लेबर आनी है, पैकर्स आने हैं, व्यापारी आने हैं, उन लोगों ने किस तरह से आना है, कैसे उनको क्वारंटीन करना है, कब उनको आना होगा और मंडी के अंदर क्या क्या व्यवस्था रहेगी, ताकि कोविड 19 को भी ध्यान में रखना होगा कि सोशल डिस्टेंसिंग मेजर्स किस तरह से किए जाएँगे और कितनी लेबर को कम करना होगा जितनी पहले होती थी, ताकि सेब की जो फसल है वो भी मंडी तक पहुँचे और मंडी से आगे भी जाए और उसका मूल्य भी अच्छा मिल पाए और कोई वहाँ पे भीड़ भड़ाका भी उस तरह का ना हो। और इसके अतिरिक्त जो ट्रांसपोर्टेशन की व्यवस्था है और उसको सैनिटाइजेशन करने का जो प्रोसेस है, इसके बारे में आज वीसी हुई माननीय मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर जी के साथ और इसमें एक प्लान बनाया गया कि अगले महीने से लगभग जब से सेब की फसल आनी शुरू हो जाएगी तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए इसको कैसे प्लान करना है।
सर सोशल डिस्टेंसिंग का लोगों को ध्यान रखना होगा। व्यापारी आएँगे तो उनको क्या क्वारंटीन किया जाएगा?
जो भी व्यापारी आएँगे उनसे बातचीत हमारी आर्थियों की चल रही है तो उन्होंने उनको चौदह दिन का क्वारंटीन करना है जब वो आते हैं। और जो इसके अलावा लेबर आएगी उसको भी क्वारंटीन करना है।
सर लेबर की शॉर्टेज का भी मामला उठा है तो इसको भी सरकार के स्तर पर उठाया जा रहा है।
इसमें भी लेबर का जैसे कुछ एक सीजनल लेबर थी जो कि सीधा वहाँ नेपाल से ही यहाँ आती थी तो उस बारे में भी आनी वैली ग्रोअर एसोसिएशन की तरफ से एक सवाल बीसी में पूछा गया। उसमें मंत्री जी ने बताया कि ऐसा गवर्नमेंट स्तर पर बातचीत चल रही है और इस इशू को भी रिजॉल्व कर लिया जाएगा।